पार दोस्तों क्या हाल चाले अज की इस फीरियों मापको वाताऊंगा इस डिबाइस में डेली और मांत्री जो डेटाय यूज होता है वो कैसे देखे दोस्तों अब दो तिन तरिके से डेटाय यूज मोनिटर कर सकते है तो सबसे पहले फोन के सेडिंग्स में जाना होगा फोन सेडिंग्स ओपेन करने के बाद यहां नोटिफिकेशन और क्लिक काना है क्लिक काना है इसके लिए कोई भी थाट पटी अप्लिकेशन डाउलड करने के आब हो सकते नहीं है अगर आब निव वर्शन इस्तेमाल करना चाहते है अब डेटाय यूज मोनिटर करने का दो प्रोसेस बाता हूंगा नामबर वान डेटाय यूज सवर्ट कार्ट यहां सीक्यूर्टी अप्लिकेशन ओपेन करिए इसके बाद राइट टॉप को और सेडिंग्स में याके मैंने स्वर्ट कार्ट पे टैप करना है यहां से अब डेटाय यूज सेज दिखाने का स्वर्ट कार्ट बना सकते है इसको टर्ण ओन कर दीजिए अब होम स्कीन पर देखिए एक सौट कार्ट क्रियेट हो चुका है इस सौट कार्ट को ओपेन करके सीम ओवान और सीम टू का डेली डेटा यूज सेज देख सकते है इसके अलबाद data usage chat पे क्लिक करके किस application ने कितने data use किया है उसका details देख सकते है इस land पे क्लिक करके today, yesterday, last month और इस माइने का data usage monitor कर सकते हो यहाँ data icon पे tap करके mobile data usage और wifi data usage को भी track कर सकते है इस shortcut को tap and hold करके नीचे ले आईए बाद में जब आपको जुरू हो थो, यहाँ से daily data usage चेक कर लेना दोस्तो प्लेस्टोर से एक application डाउनलोड करके नया control center पर data usage देख सकते है इस application का link आपको वीडियो के description पर मिल जाएगा दोस्तो प्लेस्टोर से इस एप को डाउनलोड करने के बाद कुछ-कुछ पर्मिसन एलाउ करना होगा अब उस एप के उपर long press and hold करके एप इंफो में जाईए उसके बाद auto start पर्मिसन एलाउ कर देंगे तैकि ए background में बिना कोई restriction data usage मोनिटर कर सके इसके बाद application को open करना है फिर जो जो पर्मिसन मांग रहा है उसे allow करना होगा तो मैं एक-एक करके allow कर देता हूँ सभी पर्मिसन एलाउ काने के बाद स्कॉल करके निचे निचे आए नेक्स्ट data usage पर टैप करना है यहां दो पर्मिसन show mobile data usage और show today usage को टन ओन कर देंगे दोस्तों अब उपर right side से notification panel open करके देखिए नया control center के अंदर एक data usage toggle add हो चुका है यहां से monthly and daily data usage देख सकते है दोस्तों नया control center customize करने के बाद अगर कोई toggle यहां से missing रहते हैं तो edit icon पे tap करके कोई shortcut toggle add कर सकते है दोस्तों data usage app set हो चुका है अब background से सब यह application close कर देना उसके बाद अपना device के एक बाद restart कर लीजिए restart का मदल अब iPhone switch off करके बापस on कर लेना तो दोस्तों इस तरीके से अब daily mobile और wifi data usage monitor कर सकते है उम्मीद करते हों कि ए वीडियो आपके लिए बहुत है भूलता हम ते इस वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल सबसेट करना ना भूलें झाओ